हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज का वीडियो आप सभी के लिए बहुत खास होने वाला है। फ्रेंड्स, आज आप सभी को कक्षा 10 विज्ञान के सबसे महत्वपूर्ण 30 बहुविकल्पी प्रश्न कराने वाले हैं, जो आपके पिछले साल के पेपरों में, जैसे 2023 का पेपर जो हुआ है, 2022, 2020, 2019 और 2018 में ये सभी प्रश्न कई बार रिपीट हो चुका है और आपके 2024 में होने वाले बोर्ड एग्ज़ाम के लिए 100% वर्क करेगा। फ्रेंड्स, ये ऐसे प्रश्न हैं जो आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में 100% आने वाले सभी सवाल हैं। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, आपके सामने पहला नंबर का सवाल है, ठीक है। फ्रेंड्स, यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को साथ में सब्सक्राइब कर लें, जिससे कोई भी वीडियो हम अपलोड करते हैं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। देखिए फ्रेंड्स, आपका सवाल क्या है कि कार्बन को वायु में जलाने पर कार्बन डाइऑक्साइड का बनना एक उदाहरण है। आपका ऑप्शन है, ये एक संयोजन अभिक्रिया होगा, विस्थापन अभिक्रिया होगा, द्विविस्थापन अभिक्रिया होगा या वियोजन अभिक्रिया होगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे ध्यान दीजिए, कार्बन को किसके साथ जलाया जा रहा है? वायु के साथ। यानी कि कार्बन को वायु के साथ यहाँ पे क्रिया कराएंगे तो क्या बनता है आपका? Carbon dioxide. ये किस प्रकार का उदाहरण है? तो देखिए, यहाँ पे दो तत्व आपस में जुड़ के एक यौगिक बना ले रहा है, यहाँ पे एक यौगिक बन रहा है, तो इसका मतलब ये दोनों तत्व आपस में जुड़ गए हैं ना। ये कौन सा रासायनिक अभिक्रिया होगा? ये होगा आपका संयोजन अभिक्रिया। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। इस प्रश्न को आप याद रखिएगा, ये बोर्ड के एग्जाम में कई बार रिपीट हो चुका है, ठीक है। अब चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए दूसरा नंबर का सवाल क्या है कि सल्फर डाइऑक्साइड का जलीय विलयन है। आपको बताना है कि जो सल्फर डाइऑक्साइड है उसका जलीय विलयन कैसा होता है? ये अम्लीय होता है, क्षारीय होगा, उदासीन होगा या उभयधर्मी होगा। तो फ्रेंड्स, पहले आपको तो यही पता होना चाहिए कि जो सल्फर डाइऑक्साइड है उसका रासायनिक सूत्र क्या होता है। तो सल्फर डाइऑक्साइड का रासायनिक सूत्र होता है SO2। इसका जलीय विलयन कैसा होता है? तो इसका जलीय विलयन जो होता है आपका अम्लीय होता है। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। सल्फर डाइऑक्साइड का फार्मूला याद रखिएगा, SO2 होता है। इसका जलीय विलयन कैसा होगा? तो अम्लीय होता है। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए अगला नंबर का सवाल। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे कुछ आपको पॉइंट बता देते हैं। देखिए यहाँ पे पीएच मान बहुत पूछता है आपसे ना। तो अम्ल का जो पीएच मान होगा हमेशा याद रखिएगा 7 से कम होता है। अम्ल का पीएच मान 7 से कम, क्षार का जो पीएच मान होता है 7 से अधिक होता है, जबकि उदासीन का पीएच मान जो होता है 7 होता है। इसको याद रखिए, पीएच मान बहुत आपके बोर्ड के एग्जाम में पूछता है, ठीक है। अब देखिए तीसरा नंबर का सवाल क्या है कि ब्लीचिंग पाउडर का रासायनिक सूत्र होता है, यानी कि ब्लीचिंग पाउडर जो होता है इसका रासायनिक सूत्र क्या है। ऑप्शन को ध्यान से पढ़िएगा, Na2CO3.10H2O होगा या CaOCl2 होगा, NaOH होगा, K2CO3 होगा। यहाँ पे ब्लीचिंग पाउडर, देखिए यहाँ ब्लीचिंग पाउडर के एक दूसरे नाम से भी जानते हैं विरंजक चूर्ण। क्या होता है? विरंजक चूर्ण के नाम से भी जानते हैं इसे, ठीक है। दोनों शब्दों को याद रखिएगा। आपके बोर्ड के एग्जाम में विरंजक चूर्ण देता है या ब्लीचिंग पाउडर देता है, इसका रासायनिक सूत्र पूछता है, तो इसका रासायनिक सूत्र होगा CaOCl2। इसका दूसरा रूप इसको दिखाने का तरीका होता है Ca कोष्ठ में OCl और Cl भी इस तरह भी दिखाया जाता है, ठीक है। तो इस फार्मूला को जरूर आप याद रखिएगा। तो ब्लीचिंग पाउडर का फार्मूला क्या होता है? CaOCl2 होता है, ठीक है। इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगला नंबर का सवाल देखिए, चौथा नंबर का क्या है कि तनु सल्फ्यूरिक अम्ल की जस्ता चूर्ण से अभिक्रिया से गैस निकलती है, ठीक है। तनु सल्फ्यूरिक अम्ल का मतलब होता है, देखिए तनु सल्फ्यूरिक अम्ल का फार्मूला पहले याद रखिए क्या होता है, H2SO4 होता है। और इसको किसके साथ क्रिया कराया जा रहा है? जस्ता के मतलब जिंक के साथ, जस्ता मतलब होता है जिंक। क्रिया कराएंगे तो ZnSO4 हो जाएगा, क्या हो जाएगा? ZnSO4 होगा और हाइड्रोजन गैस बाहर निकल जाती है, ठीक है। तो देखिए तनु सल्फ्यूरिक अम्ल की जस्ता से जब क्रिया कराएंगे तो कौन सी गैस बाहर निकल रही है? हाइड्रोजन ना। तो इसका सही ऑप्शन कौन सा होगा? ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगला नंबर का देखिए पांचवा नंबर का, अधातु जो द्रव अवस्था में पाया जाता है। यहाँ पे शब्द याद रखिएगा अधातु है। यहाँ पे ऑप्शन है क्लोरीन होगा, फ्लोरीन होगा, ब्रोमीन होगा या आयोडीन। तो देखिए आपका अधातु के रूप में पूछता है और जो द्रव अवस्था में होता है तो वो होता है आपका ब्रोमीन। क्या होता है? ब्रोमीन, ठीक है। इसका तो सही जवाब बी वाला ऑप्शन हो जाएगा। लेकिन यहीं पे एक और आपसे क्वेश्चन बार बार पूछता है, धातु, धातु जो द्रव अवस्था में पाया जाता है वो होता है आपका पारा होता है। क्या होता है? पारा होता है, ठीक है। तो धातु के रूप में पूछे कि द्रव अवस्था में पाया जाता है तो पारा होता है। अधातु के रूप में पूछेगा जो द्रव अवस्था में पाया जाता है ब्रोमीन होता है, ठीक है। अब देखिए अगला नंबर का सवाल देखते हैं, ठीक है। देखिए छठवां नंबर का सवाल क्या है, निम्न में से कौन सी धातु एक अम्ल से हाइड्रोजन विस्थापित करती है। देखिए यहाँ पे पूछ रहा है कि अम्ल जो रहेगा उसमें से हाइड्रोजन को कौन विस्थापित करता है। तो फ्रेंड्स आपको सक्रियता श्रेणी पढ़ाए थे, उसमें बताया थे कि के, ठीक है, KNA हुआ, Mg हुआ, ठीक है, ये जो धातुएं होती हैं, ठीक है, और जिंक हो गया, ये सब धातुएं जो होती है वो हाइड्रोजन को क्या करती है, उसके अम्ल से विस्थापित करती है, ठीक है, इसे याद रखिएगा। तो ऑप्शन में देखिए Mg हुआ और Zn हुआ, ये क्या करेंगे, अम्ल से हाइड्रोजन को विस्थापित करता है। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। सक्रियता श्रेणी में जो होता है हाइड्रोजन से जो जितने भी ऊपर तत्व होते हैं, जितने भी धातुएं होती है, वो अम्ल से हाइड्रोजन को क्या करता है, विस्थापित करता है, इसको याद रखिएगा, ठीक है।
देखिए अगला नंबर 7वां नंबर का सवाल ध्यान दीजिएगा आप, क्या है कि कॉपर ग्लांस का रासायनिक सूत्र आपको बताना है। तो यहाँ ध्यान से पढ़िए, Cu2S होगा, Cu2O होगा, CuFeS2 होगा, CuCO3 होगा, ठीक है। यहाँ पे कॉपर ग्लांस का डायरेक्ट फार्मूला आप याद रखिएगा कि कॉपर ग्लांस का जो फार्मूला होता है क्या होता है, तो कॉपर ग्लांस का जो फार्मूला होता है Cu2S होता है ना, ये क्या होता है Cu2S होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। समझ में आ गया। अगला नंबर का सवाल देखिए 8वां, एल्युमिनियम की सतह पर ऑक्सीजन की परत बनना कहलाता है। जो एल्युमिनियम की होता है ना धातु, उसकी सतह पर यदि ऑक्सीजन की परत जम जाता है तो उसको, उस प्रक्रिया को क्या कहते हैं, यही बताना है आपको ना। तो देखिए इसे एनोडिंग कहेंगे, श्रृंखला कहेंगे, बेसेमराइजेशन कहेंगे या कोई नहीं। तो एल्युमिनियम की सतह पर यदि ऑक्सीजन की परत जमता है तो उसे कहते हैं एनोडिंग कहते हैं। क्या कहते हैं, एनोडिंग। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसके अलावा एक प्रश्न यहाँ बार बार पूछता है, बॉक्साइट। क्या पूछता है, बॉक्साइट पूछता है। बॉक्साइट जो होता है किसका अयस्क होता है, तो बॉक्साइट जो होता है एल्युमिनियम का अयस्क होता है, इसे आप याद रखिएगा साथ में, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवालों को देखते हैं। अगला सवाल देखिए आपका क्या है, 9वां नंबर का, कि निम्न में से एक असंतृप्त हाइड्रोकार्बन बताना है, ठीक है। ऑप्शन है C2H6 होगा, C2H4 होगा, CH4 होगा, C3H8 होगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए असंतृप्त हाइड्रोकार्बन का मतलब क्या होता है। असंतृप्त हाइड्रोकार्बन का मतलब होता है जिसके अंतर्गत क्या होता है, डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड बनता है, ठीक है। डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड बनता है तो असंतृप्त हाइड्रोकार्बन कहलाता है। इसमें ऑप्शन में देखेंगे तो C2H4 के अंतर्गत ही सिर्फ डबल बॉन्ड बनता है, तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा ना। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा, ठीक है। 10वां नंबर का देखिए कि प्रोपेनॉल में क्रियात्मक समूह होता है कि ना, जो प्रोपेनॉल है उसमें क्रियात्मक समूह आपका कौन सा होगा। अब यहाँ पे ऑप्शन दिया है कि ये OH होगा, COOH होगा, COO होगा, C double bond O होगा या CHO होगा। देखिए यहाँ पे प्रोपेनॉल है, प्रोपेनॉल में जो क्रियात्मक समूह होता है वो होता है C double bond O होता है। इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, इसे आप याद रखिएगा। अब देखिए अगला नंबर का सवाल क्या है आपका 11 नंबर का, कि किसी लेंस की क्षमता की इकाई होती है। आपको लेंस की क्षमता की इकाई बताना है, ठीक है, कि लेंस की क्षमता का इकाई क्या होता है। अब देखिए लेंस की क्षमता का जो मात्रक होता है P equal to क्या होता है, 1/f होता है। अब यहाँ पे देखिए क्या होता है, मीटर में होता है ना, इसका मात्रक क्या होता है, मीटर में होता है। तो इसे क्या लिख सकते हैं, जब ये बटा में है तो प्रति मिनट क्या लिख सकते हैं, इसे प्रति मिनट लिख सकते हैं, मीटर लिख सकते हैं, प्रति मीटर लिख सकते हैं, ठीक है। क्या होगा यहाँ पे मीटर होता है ना फ्रेंड्स, फोकस दूरी का मात्रक क्या होता है मीटर, तो इसे प्रति मीटर लिखेंगे, या इसी को हम डायोप्टर भी कहते हैं। क्या कहेंगे, डायोप्टर, ठीक है। ये पढ़े होंगे कि लेंस की क्षमता का मात्रक डायोप्टर होता है, जिसे कैपिटल डी से भी दिखाते हैं। यहाँ प्रति मीटर देखिए तो ऑप्शन में देखेंगे तो बी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, इसका सही हो जाएगा।
कि लेंस की क्षमता का मात्रा क्या होता है, प्रति मीटर होता है। ठीक है, समझ में आ गया कैसे आ रहा है। अगला नंबर का सवाल देखिए, 12वां नंबर का, एक दर्पण किसी वस्तु का सदैव, ठीक है, सीधा प्रतिबिंब बनाता है। यहाँ पे शब्द ध्यान दीजिएगा, दर्पण है। दर्पण जो होता है सदैव सीधा प्रतिबिंब बनाता है। कब बनाता है? देखिए समतल में बनाएगा, उत्तल दर्पण या अवतल दर्पण या समतल या उत्तल दर्पण। तो सदैव सीधा जो प्रतिबिंब बनता है, तो आप सभी को पता है कि एक उत्तल दर्पण के द्वारा सीधा प्रतिबिंब बनता है, एक समतल दर्पण के द्वारा भी आपका सीधा प्रतिबिंब बनता है। तो इसका ऑप्शन जो सही होगा डी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा कि जो सीधा प्रतिबिंब बनाता है, समतल दर्पण में भी सीधा प्रतिबिंब बनता है और उत्तल दर्पण के द्वारा भी सीधा प्रतिबिंब बनता है। ठीक है, अगला नंबर का सवाल देखिए, 13वां नंबर का, कि एक अवतल लेंस की फोकस दूरी दिया है 5 मीटर, तो इसकी क्षमता पूछ रहा है। तो क्षमता P equal to अभी बताएं कितना होता है, 1/f होता है। 1 F का मान कितना दिया है 5, अब 1/5 का भाग देंगे तो कितना होगा, 0.2 होगा। ठीक है, और ये देखिए यहाँ D का मतलब क्या होता है, D का मतलब अभी समझाएं ऊपर डायोप्टर, इसे D होता है। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा ऑप्शन को जब देखेंगे 0.02 है, -0.2 है, 2.0 है या 5.2 है। तो ऑप्शन देखिए या ये हो सकता है, ये हो सकता है। तो अब यहाँ पे कंफ्यूजन हो गया, तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा लेंस कौन सा है, अवतल लेंस, और अवतल लेंस की क्षमता किस में होती है, तो माइनस में होती है। किस में होती है? अवतल लेंस की जो क्षमता होती है माइनस में होती है। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अवतल लेंस की क्षमता माइनस और उत्तल लेंस की क्षमता क्या होता है, धनात्मक होता है। ठीक है, अगला नंबर का सवाल देखिए 14 नंबर का क्या है कि दूरदृष्टि दोष के कारण, ठीक है, प्रतिबिंब बनता है। अब दूरदृष्टि दोष के कारण प्रतिबिंब कहाँ पे बनता है, तो ऑप्शन है कि रेटिना पर, रेटिना के पीछे, रेटिना के आगे या नेत्र लेंस पर। तो यहाँ पे देखिए आपके आँख में किसी प्रकार का दोष है, वह दोष है आपका दूरदृष्टि। दूरदृष्टि के कारण जो होता है प्रतिबिंब जो बनता है आपका रेटिना, जो जैसे मान लीजिए रेटिना है तो रेटिना के पीछे आपका प्रतिबिंब बनता है। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा कि दूरदृष्टि दोष के कारण जो प्रतिबिंब बनता है रेटिना के पीछे बनता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा। इसके अलावा आप निकट दृष्टि दोष याद रखिएगा। निकट दृष्टि दोष, निकट दृष्टि दोष में प्रतिबिंब कहाँ बनता है, जैसे रेटिना, तो रेटिना के आगे बन जाता है, रेटिना के आगे। एक प्रश्न बनता है कि स्वास्थ्य आँख के लिए, स्वास्थ्य आँख के लिए प्रतिबिंब कहाँ पे बनता है, तो डायरेक्ट वो रेटिना बनता है। स्वास्थ्य आँख रहेगा तो प्रतिबिंब कहाँ पे बनेगा, रेटिना पर बनेगा। ठीक है, तीनों प्रश्नों को आप जरूर याद रखिएगा, बोर्ड के एग्जाम में 100% आएगा। अगला सवाल, नेत्र लेंस होता है, यानी कि जो आपका नेत्र है, मानव का नेत्र है, उसका लेंस किसका बना होता है, तो ये सभी आपको पता है किसका बना होता है, उत्तल लेंस के द्वारा बना होता है। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अब अगला नंबर देखिए 16वां नंबर का, ठीक है, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि एक 220 वोल्ट 100 वाट बल्ब के फिलामेंट का प्रतिरोध होगा। यहाँ पे देखिए V का मान दिया है आपका, ये P का मान दिया है ना। वाट का मतलब क्या होता है कि शक्ति का मात्रक होता है, शक्ति को P से दिखाते हैं। अब फार्मूला देखिए, प्रतिरोध पूछ रहा है तो P equal to formula क्या होता है, V square upon R होता है। V का मान कितना है 220 का स्क्वायर कर लेंगे अपान R। अब यहाँ P का मान कितना दिया है 100 दिया, तो यहाँ पे 100 रख लीजिएगा और ये 220 और गुणे 220 अपान are हो जाएगा ना, we square का मतलब ये है। अब देखिए आर के इधर तिरिया गुणा करेंगे तो आर यहाँ पे करेंगे तो आर गुणे कितना हो जाएगा 100 हो जाएगा अपन 220 गुणे 220, ठीक है। अब आर का मान ज्ञात करना है प्रतिरोध का, तो आर बराबर कितना हो जाएगा 220 गुणे 220 अपान यहाँ पे 100 कर लेंगे। देखिए 1 0 से 1 0, 1 0 से 1 0। अब 22 के 22 में गुणा करेंगे तो कितना होगा 484 ओम, ठीक है। कितना होगा 484 ओम। तो देखिए आपका प्रतिरोध कितना आया 484 ओम। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ये फार्मूला जरूर आप याद रख के जाएगा, इस पर प्रश्न बहुत पूछता है आपके बोर्ड के एग्जाम में, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए आपका 17वां नंबर का सवाल क्या है कि एक अश्वशक्ति बराबर होती है जिसे HP के द्वारा दिखाया जाता है। तो एक अश्वशक्ति कहेगा या एक हार्स पावर बराबर होता है, तो इसे डायरेक्ट याद रखिएगा। एक अश्वशक्ति जो होता है 746 वाट के बराबर होता है। कितने वाट के? 746 वाट के। तो ऑप्शन देखिए यहाँ 726 दिया है, 736, 756 और 746। तो इसका ऑप्शन कौन सा सही होगा? सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, ओम के नियम का सूत्र आपको बताना है कि ओम के नियम का सूत्र क्या है। I equal to VR होगा, R equal to VI होगा, V equal to IR या इनमें से कोई नहीं। तो ओम का नियम आपको पता होगा फ्रेंड्स कि V बटा के I equal to क्या होता है, R होता है ना। तो यहाँ तिर्यक गुणा करेंगे तो I के इधर कर लेंगे तो IR हो जाएगा, ठीक है, ये बराबर है तो IR। अब देखिए V equal to IR कहाँ पे दिया है, V equal to IR ये है, तो यही ओम के नियम का सूत्र हो जाएगा, ठीक है, ठीक है। अब यहाँ पे एक सवाल बार बार पूछता है कि ओम के नियम के अनुसार जो आई और भी में ग्राफ खींचते हैं कैसी रेखा मिलता है, तो सीधी रेखा मिलता है। इसे याद रखिएगा, सीधी रेखा मिलता है। आप सभी को पढ़ाएं तो सीधी रेखा मिलता है, ठीक है। चलिए अगले नंबर का सवाल को देखते हैं। आपके सामने अगला नंबर 19वां नंबर का सवाल क्या है कि विद्युत धारा उत्पन्न करने की युक्ति को कहते हैं, यानी जो विद्युत धारा को उत्पन्न करता है उस युक्ति को क्या कहते हैं। ये अब ऑप्शन में देखिए, जनित्र, गैल्वेनोमीटर, एमीटर या मोटर। देखिए यहाँ पे विद्युत धारा को उत्पन्न करने की बात कर रहा है ना, तो विद्युत धारा को कौन उत्पन्न करता है, तो विद्युत धारा का जो उत्पन्न करता है वो होता है जनित्र, ठीक है। आपके गांव में देखते हो कि जनरेटर जो होता है ना वो क्या करता है, विद्युत धारा उत्पन्न करता है, तभी तो आपका बल्ब ट्यूबलाइट सब जलता है। तो विद्युत धारा को उत्पन्न करने का काम कौन करता है, जनित्र करता है, ठीक है। तो 19 नंबर का आपका हो गया ए वाला ऑप्शन करेक्ट होगा। अब 20वां नंबर का सवाल देखिए चुंबकीय क्षेत्र तीव्रता का मात्रक क्या है? ऑप्शन है टेस्ला होगा, ओम होगा, एम्पियर होगा या वोल्ट एम्पियर होगा। यहाँ पे देखिए चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता पूछा है ना, तो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता किससे दिखाएंगे? बी से दिखाएंगे। और इसका मात्रक क्या होता है? इसका मात्रक होता है टेस्ला। क्या होता है? टेस्ला। तो चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक क्या होता है? टेस्ला। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगला नंबर अब देखिए 21 नंबर का सवाल क्या है आपका कि मनुष्य, देखिए यहाँ पे जितने भी सवाल कर रहे हैं सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल ही आपको करा रहे हैं, ठीक है। देखिए 21 नंबर का सवाल क्या है आपका, मनुष्य में दूध के दांतों की संख्या कितनी होती है? ऑप्शन 20 होगा, 24 होगा, 28 होगा या 32 होगा। यहाँ पे देखिए मनुष्य में किसका पूछ रहा है? दूध के दांतों की संख्या ना, तो दूध के दांतों की संख्या कितना होता है? टोटल 20 होता है। तो इसका सही जवाब 20 होगा, ठीक है। तो मनुष्य में दूध के दांतों की संख्या कितना होता है? 20 होता है, इसको याद रखिएगा। अगला 22वां नंबर का सवाल, निम्न में से कौन सा परपोषी नहीं है? यहाँ पे बताना है कि परपोषी कौन सा नहीं है। ऑप्शन है कवक, फीता कृमि, ईस्ट या मनी प्लांट। यहाँ पे परपोषी पूछा है तो परपोषी कौन सा नहीं है? तो मनी प्लांट जो होता है एक प्रकार का परपोषी नहीं है, समझ में आ गया ना। इसके अलावा जो कवक हुआ, फीता कृमि हुआ, ईस्ट हुआ, एक प्रकार का परपोषी होता है। अगला नंबर का सवाल देखिए 23वां नंबर का, ठीक है, कि पादपों में वायु प्रदूषण कम करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? जो पादप होते हैं ना, पादपों के द्वारा आप सभी को पता है कि वायु का प्रदूषण कम होता है। जितने अधिक से अधिक पेड़ पौधा लगाएंगे उतना प्रदूषण कम होता है। तो ये कम करने की जो प्रक्रिया होती है उसे क्या कहते हैं? शोषण कहेंगे, प्रकाश का संश्लेषण, वाष्प उत्सर्जन या प्रोटीन संश्लेषण। तो देखिए पादपों में वायु प्रदूषण कम करने की जो प्रक्रिया होती है उसे प्रकाश संश्लेषण करते हैं। आप सभी को पता है कि जब पेड़ पौधे प्रकाश का संश्लेषण करते हैं तो उस समय आपका कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा का ये प्रयोग करते हैं, यानी अवशोषित करते हैं, जिसके वजह से वायु का प्रदूषण कम से कम होता है, ठीक है। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। 24 नंबर का सवाल देखिए, निम्न में से कौन से पौधों में पुष्प लिंग एक लिंगिक होता है? जिसमें आपको बताना है ऐसे पुष्प का नाम बताना है जिसमें एक लिंग होता है, ठीक है। ऐसे पुष्प का नाम बताना है जिसमें एक लिंग होता है। तो ऑप्शन है पपीता, हिबिस्कस, सरसों या मटर। तो एक लिंगिक जो होता है वो होता है आपका पपीता। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसे जरूर याद रखिएगा कि पपीता एक प्रकार का ऐसा पौधा होता है जो जिसमें क्या होता है, एक लिंग होता है, ठीक है। अगला नंबर का देखिए 25वां नंबर का सवाल आपका क्या है, निम्न में से कौन पराग कोश में पाया जाता है? तो देखिए पराग कोश में क्या पाया जाता है, पहले ऑप्शन को ध्यान दीजिएगा। बाह्यदल होता है उसमें, अंडाशय होता है, परागकण होता है या बीजांड। तब पराग कोश में जो पाया जाता है वो होता है परागकण। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तो पराग कोश में क्या पाया जाता है, तो परागकण। इस याद कैसे करेंगे, देखिए इसमें पराग है ना, इसमें भी पराग है, तो इसमें भी पराग लिखा है, तो पराग पराग से परागकण याद रख लेंगे। तो पराग कोश में क्या पाया जाता है, तो परागकण पाया जाता है, ठीक है। अगला नंबर देखिए 26वां नंबर का सवाल क्या है कि पुष्प में कितने भाग होते हैं, यानी जो पुष्प होता है उसमें आपको भाग बताना है कि कितने टोटल भाग होते हैं। ऑप्शन 3 होगा, 4 होगा, 5 होगा या 6 होगा। तो पुष्प में जो टोटल कितने भाग होते हैं, टोटल 4 भाग होते हैं। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तो 26वां का बी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा, ठीक है। 27वां नंबर का सवाल देखिए, युग्मनज में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है। तो जो युग्मनज होते हैं उसमें गुणसूत्र टोटल कितने होते हैं, उनकी संख्या कितनी है वही बताना है। ऑप्शन है 4x होगा, 3x होगा और 2x हो जाएगा या आपका यक्स होगा। देखिए युग्मनज जो होता है, युग्मनज मतलब जोड़ा होता है ना, तो युग्मनज में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है, तो टोटल 2x होती है। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा, ठीक है। अगला नंबर 28वां नंबर का सवाल देखिए कि मेंडल के अनुसार मटर के बने पौधे का जीनोटाइप होता है। तो पहले तो यही याद रखिएगा, जो मेंडल होता है, मेंडल ने अपना प्रयोग किस पे किया था, तो मटर पे। वो भी कैसा मटर, उद्यान का मटर होना चाहिए, ठीक है। उद्यान का मटर लिया था, उस पर अपनों ने प्रयोग किया था। तो मेंडल के अनुसार मटर के बने पौधे का जीनोटाइप बताना है। तो ये बताना है कि क्या होगा, तो कैपिटल डबल टी होगा, कैपिटल टी स्मॉल टी होगा, या डबल टी होगा, या स्मॉल टी कैपिटल टी होगा, ठीक है। तो देखिए मेंडल के अनुसार मटर के बने पौधे का जो जीनोटाइप होता है, जीनोटाइप तो स्मॉल में डबल टी होता है, तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा, ठीक है। अगला नंबर 29वां नंबर का सवाल देखिए, मेंडल का प्रयोग प्रायोगिक पौधा है। तो अभी आपको बताएं कि मेंडल ने किस पे प्रयोग किया था, तो मटर पे। तो देखिए मटर यहाँ मीठा मटर दिया है, यहाँ उद्यान का मटर, तो यहाँ पे आपका जो सही हो गया उद्यान का मटर, तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा, ठीक है। 30वां नंबर का सवाल देखिए कि मनुष्य में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है। तो इसे आप याद रखिएगा, जो मनुष्य होता है उसमें गुणसूत्रों की संख्या टोटल कितनी होती है, 26 होती है। ऑप्शन देखिए 44, 45, 46, 47। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे 26 नहीं 46 ना, गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है मनुष्य में, गुणसूत्रों की संख्या 46 होती है। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपके जीव विज्ञान, भौतिक विज्ञान और रसायन विज्ञान, यानी संपूर्ण जो आपका विज्ञान का किताब है उसके जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे आप सभी को कराए हैं। इन प्रश्नों को आप 2-3 बार देख के इन प्रश्नों को आप तैयार जरूर कर लीजिएगा। बोर्ड के एग्जाम में इन्हीं में से आपके प्रश्न आने वाले हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।